नमस्कार उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है युसर्क राज्य में प्रध्योगे की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृट संकल्प है आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्दती में सम्यक बदलाव की आवशकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित इकंटेंट सुदूर चात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा धन्यवाद आज हम सॉल्फ करेंगे अपने फर्स चैप्टर के कुछ बेसिक और बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेशिन्स तो इसमें जो पहला क्वेशिन है निम्ले लिखित के आणविक द्रवेमानों का परिकलन कीजिए तो आपको इसमें दो पार्ट्स दिये गए हैं पहला आपको जल के अनु का द्रवेमान ज्याद करना है और दूसरा मेथेन यानि की CH4 का आणविक द्रवेमान ज्याद करना है तो एक एक करके इनको सॉल्फ करते हैं देखिए जल का अनु यानि की H2O इसके आणविक द्रवेमान का परिकलन आप किस प्रकार से करेंगे दो यहां पर हाइड्रोजन के परमानूं की संख्या है है ना तो आप दो गुणा हाइड्रोजन का परमानूं द्रवेमान लिखोगे हाइड्रोजन का परमानूं द्रवेमान कितना होता है एक इकाई ठीक है प्लस oxygen के कितने पर्माणू है? oxygen का एक ही पर्माणू है और oxygen के पर्माणू का द्रविमान कितना होता है? 16 एकाई, ठीक है? आप इसको solve कीजिए तो इसको जब आप solve करेंगे यह कितना हो जाएगा? 2 प्लस 16 यूनिट या फिर एकाई, ठीक है? और जो H2O है, या फिर जो जल का आणू है उसका द्रविमान आपका आजाएगा 18 यूनिट या फिर 18 एकाई ठीक है? इसी प्रकार से CH4 यानि कि मिथेन का आणविक द्रविमान भी याद कर सकते हैं तो देखिए, कार्बन के एक पर्मानू का द्रविमान कितना होता है? 12 एकाई या फिर 12 यूनिट है ना? और एक ही तो पर्मानू है, कार्बन का प्लस हाइड्रोजन के एक पर्मानू का द्रविमान कितना होता है? 1 एकाई या फिर 1 यूनिट ठीक है? तो इसको solve कीजिए ये हो गया 12 प्लस 4 है ना इतना unit या फिर 1 आई तो CH4 का जो आणविक द्रविमान है वह कितना हो गया 16 unit या फिर 16 आई अगला question देखते हैं अगला question है आईरन के एक oxide के मुलानुपाती सूत्र का निर्धारन जिसमें द्रविमान के अनुसार 69.9% आईरन यानि की 79.9% आईरन और 30.1% अर्था 30.1% आई तो जब हमें मुलानुपाती सूत्र ग्याद करना होता है किसी भी योगिक का तो हम step wise करते हैं है ना और उसके लि तो हमने इस प्रकार से एक table बनाई यहाँ पर कितने तत्व दिये गए हैं हमें दो तत्व दिये गए हैं एक है iron और दूसरा है oxygen तो सबसे पहले हम इस table को fill करते हैं ठीक है तो हम सबसे पहले तो तत्वों का नाम लिखेंगे दूसरे वाले block में हम लोग लिखेंगे प्रति कि जितने जितने परसेंट भी हमको तत्वों का दिया गया है वहें ग्राम में अभिव्यक्त हो सकता है ठीक है इस वाले block में हम लोग लिखेंगे परमानु द्रव्यमान उन तत्वों के क्या-क्या परमानु द्रव्यमान है ठीक है next में हम लिखेंगे ग्राम परमानु या फिर मोल यही तो करते हैं हम मुलानुपाती सूत्र ज्याद करने के लिए है ना उसके बाद परमानुपात परमानुपात या फिर इसको क्या बोला जा सकता है मोलर अनुपात है ना अब यह कैसे ज्याद करते हैं यह याद है आप लोगों को अभी आपका रिविशन भी हो रह में अनुपात मुलानुपाती सूत्र ग्याद करने के लिए सरलतम पूर्ण संख्या में अनुपात चाहिए होता है तत्वों के परवाणों को स्टेबल को फिल करते हैं तत्वों में हमें कौन-कौन से तत्व दिए गए हैं एक है FE यानि की iron है ना और दूसरा है oxygen ठीक है इनकी प्रतिशत्ता ग्राम की रूप में हम अभिव्यक्त करेंगे तो iron की प्रतिशत्ता कितनी है 69.9% या फिर हम क्या लिखेंगे 69.9 gram ठीक है 56 gram ठीक है और oxygen का पर्मानू द्रविमान कितना होता है ये होता है 16 gram ठीक है इनहें gram पर्मानू या फिर मोल के रूप में कैसे हम लोग ग्याद कर सकते हैं तो देखिए जब हम ये gram में जो हमने इनकी प्रतिशत्ता को अभिव्यक्त किया था ना इसको divide कर देंगे इनके पर्मा ग्राम पर्मानू मोल के रूप में प्राप्त हो जाएंगे ठीक है तो करते हैं इसे solve 69.9 अपॉन 56 दोनों ही gram में थे तो cancel हो गया है ठीक है 6888 तो इतनी gram पर्मानू किसके लिए oxygen के लिए ठीक है अब हम ग्याद करना है पर्मानू अनुपात ये फिर Molar अनुपात तो जो पर्मानू अनुपात ये मोलर अनुपात है वह किस प्रेकार से ग्याद किया जाता है जो gram पर्माणू विभिन्ततव की हमें जिसका नंबर सबसे नियुनतम होता है सबसे छोटा नंबर होता है उससे हम लोग डिवाइड कर देते हैं प्रतिक के ग्राम परमाणों को प्रतिक तत्व के ग्राम परमाणों को ठीक है तो यहाँ पर सबसे छोटा नंबर कौन सा है 1.25 तो इसको divide करेंगे, किस से divide करेंगे, 1.25 से ही divide करेंगे, तो 1.25 upon 1.25, तो इसका परमाणु अनुपात या molar अनुपात कितना आ गया, एक ठीक है, उसके बाद oxygen के लिए परमाणु अनुपात, 1.88 upon 1.25, तो आपको प्राप्त हो जाता है, 1.5 या फिर इसको आप क्या लिख सकत है, 3 upon 2, इसकी value 1.5 भी होती है, ठीक है, क्योंकि हमें सरलपूर्ण संख्या के अनुपात में चाहिए, इसलिए हमने इसको इस प्रकार से लिख लिया, अब इसे सरलपूर्ण संख्या की रूप में कैसे अभी व्यक्त करेंगे, देखिए, इसके हर में है 2, अब हमें इसके ह साथ में 2 से गुणा करना पड़ेगा, ताकि 2 से 2 कैंसिल हो जाए, है ना, तो वही गुणा हमें यहाँ पर भी करना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक गुणा 2, तो इसकी value आ गई 2, ठीक है, और इस वाले के लिए क्लिए क्या हो जाएगा, 3 upon 2 into 2, तो क ठीक है, और इसका जो अनुपात है, किसके साथ में, ऑक्सिजन के साथ में, वहें किसके बराबर आ जाएगा, वहें आ जाएगा, दो अनुपात, 3 के बराबर, ठीक है, तो हमने यह लिख लिया, अब इसका मूलानुपाती सूत्र क्या हो जाएगा, इसका मूलानुपाती सूत्र है वह क्या बन गया वह बन गया Fe2O3 ठीक है समझ गया आप लोग इतना तो ये तो हो गई दिये गए योगिक के लिए मुलान उपाती सूत्र की गढ़ना ठीक है अब अगला question देखते हैं अगला प्रश्ण है 0.375 मोलरता के 500 मिलिलीटर जली विलियन बनानी के लिए आवश्यक sodium acetate sodium acetate क्या होता है CH3COONA के द्रविमान की गढ़ना कीजिए sodium acetate का मोलर द्रविमान आपको दिया गया है 82 ग्रैम प्रती मोल ठीक है सबसे पहले तो नोट कर लेते हैं हमें इस question में दिया क्या क्या गया है हमें दिया गया है sodium acetate का मोलर द्रविमान यानि की CH3COONA का मोलर द्रविमान और कितना दिया गया है 82.0 ग्राम प्रती मोल है ना तो यहाँ पर लिख लीजिए 82.0 ग्राम प्रती मोल ठीक है उसके अलावा और क्या क्या हमें दिया गया है हमें given है Willian की मोलरता कितनी है 0.375 मोलर है ना तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग इक्वस टू 0.375 मोलर कैपिटल M से प्रदरशित करते हैं ना मोलरता को या फिर 0.375 इसकी इकाई क्या होती है मोल प्रती लीटर ठीक है और क्या given है इस question में यह 500 मिली लीटर जली विलियन है ना यानि की विलियन का आयतन भी हमको दिया गया है तो हम लिख लेते हैं विलियन का आयतन लेकिन आयतन हमें किस में दिया गया है मिली लीटर में दिया गया है जिसे हमें किस में चिंस करना चाहिए लीटर में ठीक है तो यह हो जाएगा 500 अपॉन 1000 लीटर ठीक है क्योंकि हमें 500 मिली लीटर में दिया गया था जबकि हमें जो मोलरता होती है वह वि request हो जाएगा 0.5 लीटर के ठीक है अब आपको ग्याद करना है sodium acetate का द्रविमान तो एक बार हम लोग William की मोलर्ता का न यहाँ पर formula लिखते हैं या फिर गणितीय रूप लिखते हैं तो William की मोलर्ता बराबर किसके हो जाएगी इस question के according लिखते हैं उसको ठीक है तो यह हो जाएगी sodium acetate यानिकी CH3COONA इसके द्रविमान अपॉन मोलर द्रविमान मोलर द्रविमान किसका? इसी का sodium acetate का CH3COONA ठीक है? और इसका whole अपॉन प्रती लीटर आयतन में ग्याद की जाती है न मोलर्ता तो किसमें होता है? विलियन का आयतन लीटर में इसी लिए तो हमने 500 मिलीटर को लीटर में चेंज किया था है ना? तो इस फॉर्मले से हम लोग sodium acetate का द्रविमान तो ग्याद करी सकते हैं क्योंकि हमारे पास CH3COONA यानि कि sodium acetate का मोलर्विमान हमें पता है यहाँ पर हम उसे पुट कर देंगे विलियन का आयतन हमें मालूम है यहाँ पर हम उसकी वैल्यू पुट कर देंगे विलियन की मोलर्ता हमें मालूम है उसकी वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो बचा ये sodium acetate का द्रविमान उसकी गर्णा हम इससे कर लेंगे ठीक है तो चलिए इसकी values put करते हैं विलियन की mol अरता कितनी given है 0.375 mol प्रती लीटर तो यहाँ पर हमने लिख दिया 0.375 mol प्रती लीटर प्रती लीटर को क्या लिख सकते हैं लीटर की power minus 1 ठीक है equals to CH3COONA का द्रविमान या फिर sodium acetate का द्रविमान upon molar द्रविमान और जो यह molar द्रविमान है यह multiply किसके साथ में हो जाएगा विलियन के आयतन के साथ में ठीक है तो हम लोग यहाँ पर values रखते हैं molar द्रविमान कितना दिया गया है 82.0 gram प्रती mole ठीक है तो हमने यहाँ पर इसकी value रख दी into विलियन का आयतन लीटर में कितना है 0.5 liter ठीक है अब देखिए इसको solve कीजिए तो यह सारी values जो right hand side पर divide में है left hand side में जाएंगी तो multiply हो जाएंगी है ना तो यह सारी values अब क्या हो जाएंगी multiply हो जाएंगी तो 0.375 mole प्रती लीटर into 82.0 gram प्रती mole ठीक है into 0.5 liter ठीक है तो जब आप इन सब को multiply करोगी तो आपको sodium acetate या फिर CH3COONA का द्रविमान ग्याद हो जाएगा और उसकी value आजाएगी 15.375 किस में आ जाएगी value ग्राम में तो यह हो गया sodium acetate का द्रविमान दिये गए question के लिए ठीक है अब next question देखते हैं क्या पूछा जा रहा है 100 ग्राम copper sulfate CUSO4 से कितना copper टाप्त किया जा सकता है questions में सबसे पहले हम क्या करते हैं जो अणू हमें दिया गया होता है उसका द्रविमान ग्याद करते हैं है ना तो CUSO4 का आणुविक द्रविमान क्या हो जाएगा यह हो जाएगा copper का पर्मानू द्रविमान प्लस sulfur का पर्मानू द्रविमान प्लस चार गुणा oxygen का पर्मानू द्रविमान तो सबसे पहले copper का पर्मानू द्रविमान कितना होता है 63.51 या unit प्लस, sulfur का पार्मानो द्रविमान कितना होता है, 32, 2001 या फिर 32 unit, प्लस, oxygen का पार्मानो द्रविमान कितना होता है, 16,81 या 16 unit, लेकिन oxygen के चार पार्मानो हैं, तो चार गुणा 16 ठीक है, अब इसको solve कीजिए, जब आप इसको solve करेंगे, तो copper sulfate का जो आणविक द्रविमान है वह आपको प्राप्त हो जाएगा 159.5 unit ठीक है अब जब हमें copper sulfate का आणविक द्रविमान 169.5 IK प्राप्त हो गया है तो जो copper sulfate है या CuSO4 है उसका gram आणविक द्रविमान क्या हो जाएगा gram में आजाएगा है ना और same to same value रहेगी तो इसका gram आणविक द्रविमान हो गया 159.5 gram ठीक है तो अब हम लोग लिखेंगे चूंकि 159.5 gram copper sulfate यानि कि CuSO4 में copper की मात्रा कितनी है copper कितना gram है तो देखिए 169.5 gram total copper sulfate का क्या है gram आणविक द्रविमान है इसमें copper कितना है 63.5 gram ही तो है तो यहाँ पर लिख लेते है 63.5 gram ठीक है इसलिए 100 gram हमें 100 gram के लिख याद करना है है ना तो 100 gram copper sulfate में copper कितना होगा तो बताइए कैसे करेंगे वही एकक नियम या प्रिट्री मेथर्ड का प्रियोग करिए तो यहाँ पर हो जाएगा 63.5 इन्टू 100 अपॉन 159.5 ठीक है तो इतना gram copper इसको solve कीजिए इसको जब आप solve करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 39.81 ठीक है तो इसका क्या मतलब है कि 100 gram copper sulfate से 39.81 यानि कि 49.81 ग्राम copper प्राप्त किया जा सकता है इतना समझ गे अब अगला प्रश्न करते हैं अगला प्रश्न है कि बताईए SI पद्धती के अनुसार वेग आधार भूत राशी है अथ्वा वित्पन क्यूंकि जो वेग है वह दो राशियों दो आधार भूत इकाईयों पर निर्भर करता है एक होता है विस्थापन और एक होता है समय क्यूंकि वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय ठीक है अब विस्थापन का मात्रक क्या हो जाएगा जो लंबाई का मात्रक होता है या जो दूरी का मात्रक होता है, है न, तो उसका मात्रक क्या होता है, मीटर, और समय का मात्रक क्या होता है, सेकंड, तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, मीटर प्रति सेकंड, या फिर मीटर सेकंड की पावर माइनस वन, ठीक है, या फिर और किस तरीके से लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं, meter second minus one, ठीक है, तो ये हो गया वेग की इकाई, या फिर वेग का मात्रक, जो की आधार भूत इकाईयों के थ्रू उत्पन्न हुई भी राशी है, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, वित्पन्न राशी, तो आपका आंसर क्या है, कि वेग एक वित्पन्न राशी होती है, अगला question देखते है, अगला प्रशन है, आप कैसे प्रमानित करेंगे, कि जल एक यूगिक है, न गले हमें पता होना चाहिए, कि यूगिक क्या होता है, और मिश्रन क्या होता है, तो यूगिक में जो दो या दो से अधिक्तत हु मिले होते हैं, वे एक निश्यत समा अनुपात में मिले होते हैं, जबकि मिश्रन में ये जो पदार्थ हैं, जिन पदार्थों ने मिलकर किसी मिश्रन का निर्मान किया है, उनका अनुपात निश्यत नहीं होता है, ठीक है, तो देखिए, जो जल होता है, वह एक योगिक होता है, क्यूंकि इसके कुछ पॉइंट हम लोग note करेंगे देखिए इसमें पहला point है कि भौतिक विधियों से इसके घटक अलग नहीं किये जा सकते जल का रासाइनिक सूत्र क्या होता है H2O है ना तो इसके घटक कौन-कौन से है एक है hydrogen और दूसरा है oxygen तो विभन भौतिक विधियों के द्वारा अर्थात भौतिक विधियों में क्या क्या शामिल होती है जिन विधियों को हम नौर्मली जिन के लिए हमें कुछ रासाइनिक प्रक्रम करने की जरुरत ना पड़े जैसे कि छान कर या किसी वस्तू को चोट करके इस प्रकार से हम उसके घटकों को अलग नहीं कर पाते हैं तो इसका मतलब है ये पहला पॉइंट है ऐसा नहीं कि इसी पॉइंट से ये योगिक होने की श्रिणी में आ गया है ठीक है तो इसका एक पॉइंट तो ये है कि इसक इसके घटकों को भौत- इक विधीयों से हम लोग प्रaciक नहीं कर सकते। अब दिखते हैं इसका दूसरा पॉइन्ट है कि जो जल अपसट sp셔서 है उसके घटकों के गुण से बिल्कुल भिन्बू होते हैं। अब फिर से वही बात इसके घटक कौन-कौन से हैं। इसके घर्टकों में शामिल है hydrogen और oxygen ठीक है अब देखिए जो hydrogen है वह क्या है वह काफी देहनशील पदार्थ है या देहनशील तत्व है ठीक है जबकि जो oxygen है वह क्या है वह देहन में साहयक है है ना तो hydrogen तो हो गई देहनशील ठीक है और oxygen भी क्या है देहन में साहयता करती है जो जल होता है या H2O, अनु होता है, है ना, वह क्या होता है? वह होता है आग बुझाने में सहायक, तो बिल्कुल ही इसके जो गुण है, वह इसमें उपस्थित घटकों के गुण से अलग है या नहीं है, ठीक है? तो second point भी आप लोग समझ गए इसका, कि जो जल होता है उसके घटकों के गुण से बिल्कुल भिन्न होते हैं, ठीक है? इसका third point है, कि इसके घटकों के द्रवेमानों का अनुपात सदयव निश्यत होता है, जब हम लोग योगी के बारे में पढ़ रहे थे, तो हमने देखा था, कि जो जल होता है, उसमें उपस्थित जो घटक होते हैं, यानि की हाइड्रोजिन का द्रवेमान, और उसका अनुपात किस से? अक्सिजन के द्रवेमान के साथ में, हमेशा एक अनुपात आर्ट के अनुपात में ही होता है, है ना, चाहे आप जल किसी भी श्रोट से प्राप्त करो, है ना, चाहे अपने घर के नल से प्राप्त करो, या फिर नदियों से प्राप्त करो, या फिर कहीं भी किसी भी श्रो होगा उसमें hydrogen और oxygen के जो द्रविमानों का अनुपात रहेगा वह हमेशा एक अनुपात आठ के रूप में ही रहेगा तो ये जल के योगिक होने की एक और कसोटी होगे एक और जो इसके अव्यव हैं वे हर जगे समान रूप से ही वित्रित होते हैं तो ये कुछ points थे जो ये प्रूफ करते हैं या सिद्ध करते हैं कि जल एक योगिक है ये वाला question भी हो गया अब next question देखते हैं तो अगला question है कि 0.5m small m naoh यानि की sodium hydroxide और 0.5m यानि की capital M sodium hydroxide से कैसे भिनने हैं तो आप लोगों को कुछ याद आया ये capital M और small m को देख कर जो ये small m है ये show करता है किसको molalta को यानि की molality को है ना हम लोगों ने discuss किया था ये कि जो small m होता है वह प्रदर्शित करता है molalta को और जो capital M होता है वह प्रदर्शित करता है किसको molarta को यानि की molarity को ठीक है तो अगर हम 0.5m sodium hydroxide तो इसका मतलब है कि ये 0.5 molar sodium hydroxide की बात की जा रही है जहाँ पर हम 0.5 capital M बोल रहे हैं तो वहाँ पर इसका मतलब है कि 0.5 molar sodium hydroxide की बात की जा रही है ठीक है तो यहीं से एक बार revise कर लेते हैं कि molarta क्या होती है और molalta क्या होती है तो molarta क्या होती है विलियन के प्रती लीटर आयतन में घुले विले के ग्राम मोलो की संख्या ही क्या कहलाती है मोललता कहलाती है, जबकि मोललता क्या होती है, 1000 ग्राम या 1000 ग्राम विलायक में गुले 22 ग्राम मोलो की संक्या ही मोललता कहलाती है, ठीक है, अब अगला प्रश्ण। अगला प्रश्न है किसी रासाइनिक समीकरण को संतुलित करना क्यूं आविश्यक होता है तो बताए कि हम किसी भी रासाइनिक समीकरण को संतुलित करते हैं ताकि वह द्रविमान संग्रक्षन के नियम के अनुसार हो जाए या फिर द्रविमान संग्रक्षन के नियम का पालन करे है ना ऐसा क्यूं हमें करने की जरुरत होती है क्यूंकि द्रवेमान संग्रक्षन का नियम बोलता है कि किसी भी रासाईनी का भिक्रिया में ना तो द्रवेमान का स्ट्रेजन होता है और ना ही द्रवेमान का विनाश होता है तो इसके लिए अगर हमें कोई भी समिकर करन दी जाती है तो हमें उसके left hand side और right hand side अरठात अभिकारकों की तरफ और उत-पादों की तरफ जो द्रव्यमान है न वहे क्या करना होता है बराबर करना होता है ठीक है और इसके लिए हम क्या करते हैं दोनों साइट जो समान टाइप के तत्व हैं उनके परमानूं की संख्या क्या कर देते हैं बराबर कर देते हैं जिससे की अभिकारकों का listen और उतपादों का ढ्रविमान क्या हो जाता है बराबर हो जाता है और इसके माध्य म से कोंई भी समिकरन ये बताती है कि द्रविमान संग्रक्षन का नियम का अनुपालन हो रहा है, ठीक है? Next question देखते हैं, अगला प्रेशन है, निम्न को वैज्ञानिक संकेतन के रूप में व्यक्त कीजिए, तो देखिए वैज्ञानिक संकेतन या फिर scientific notation के रूप में हम किसी नमबर को कैसे लिखते हैं? n into 10 to the power n के फॉर्म में लिखते हैं, तो हमने इन सभी नमबर को scientific notation यानि की n into 10 to the power n के फॉर्म में लिखना हैं, अब देखिए 0.0048 इसको हम वैज्ञानिक संकेतन के रूप में कैसे लिख सकते हैं? हम इसे लिख सकते हैं, देखिए हमें n चाहिए, यानि कि हमें 0.4 के बाद लाना पड़ेगा, है न? तो हमने 4.8 यहाँ पर लिख दिया, into 10 to the power कितना हो जाएगा? अब हम लोगों को यह मालूम है कि जब हम दश्यमलाव को या जो यह point है, इसको right side move कराते हैं या shift कराते हैं, ठीक है? तो तब जो घात आती है या जो यह n का मानाता है, यह रिनातमक हो जाता है, ठीक है? तो हमने रिन का या minus का sign लगा दिया, अब कितने अंक हमने shift कराया है इस point को तो गिनिए, एक, दो, तीन, तो 10 की घात कितना आ गया? रिन, तीन, यह हो गया 0.0048 के लिए वग्यानिक संकेतन का अभी व्यक्ति, ठीक है? अब देखिए 8.008, इसे आप वग्यानिक संकेतन के रूप में कैसे लिखेंगे? तो आप इसको क्या लिखेंगे? 8.008 into, अभी हमने point को किधर shift कराया है? हमने यहाँ पर point को left side shift कराया है, ठीक है? तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख देंगे? 10 to the power 3, ठीक है? जब आप इसक को multiply कर दोगे, तो यह इतना ही आ जाएगा, ठीक है? 6.0012, इसको लिखेंगे वग्यानिक संकेतन के रूप में, क्या आपको इसमें कुछ गल्ती नजर आ रही है? जिसके, तो यह तो लग भग वग्यानिक संकेतन के रूप में है ही, तो हम इसे क्या लिख सकते है? 6.0012 into 10 to the power, अब हम 10 to the power ऐसा क्या लिखें? कि नंबर ऐसा ही रहे, क्योंकि हमारे पास N तो सही है, ठीक है? तो हम लिख देते हैं 10 to the power 0, क्योंकि किसी भी नंबर की पावर अगर 0 हो जाती है, तो उसका मतलब हो जाता है 1, तो जब 10 to the power 0 हम करेंगे, तो यह equal to हो जाएगा 1 के, ठीक ह अब यह equal 1 हो जाएगा, तो यह संख्या एक से गुणा हो के इतनी ही आ जाएगी, ठीक है? तो हमने इस प्रकार से इन तीनों ही संख्याओं को विज्ञानिक संकेतन के रूप में लिख दिया, अब देखते हैं अपना अगला question, अगला question है, निम्न में कितने सार्थक अंख ह यह हमें बताना है, तो देखिए जो यह पहली संख्या है, 0.0025, इसमें कितने सार्थक अंख होंगे? इसमें हैं किवल 2 सार्थक अंख, क्यों? क्योंकि पॉइंट के बाद जो 0 है, पॉइंट से पहले जो 0 है, वह तो सार्थक अंख नहीं कहलाएंगे, अगर इनके पहले को अब देखिए next वाला question 5005 इसमें कितने सार्थक अंग होंगे तो ये चारों के चारों ही सार्थक अंग है ठीक है तो हम लोग लिख सकते हैं 4 सार्थक अंग next वाला question देखिए 2.0034 इसमें कितने सार्थक अंग है देखिए जो ये point है है ना point लगा है और 0 जो है वो non zero numbers के बीच में है तो ये सारे के सारे ही क्या हो जाएंगे सार्थक अंग हो जाएंगे तो 1,2,3,4,5 कितने सार्थक अंग हो गए यहाँ पर हो गए 5 सार्थक अंग ठी है एथेन यानिकी C2H6 के तीन मोलों में निम्नकी गर्ना कीजिए कितने मोलों में तीन मोलों में ठीक है यह याद रखना है कार्बन के मोलों की संख्या हाइड्रोजन के मोलों की संख्या और एथेन के अणों की संख्या ग्याद करनी है हमें तो एक एक करके सॉल्फ करते है पहला है कार्बन के मोलों की संख्या ग्याद कीजिए तो देखिए एक मोल C2H6 यानि की एथेन में कार्बन के मोलों की संख्या कितनी है तो C2H6 में कार्बन के मोल हैं दो मोल है ना इतने ही तो है C2 है ना तो कितना हो गया दो मोल ठीक है अब हमें ग्याद करना है कि 3 mol ethane में यानि कि 3 mol C2H6 में कारबन के कितने mol हैं या कारबन के mol की संख्या क्या है तो ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा 2 into 3 इतने mol या फिर कितने mol हो जाएंगे 6 mol तो हमने ग्याद कर लिया कि 3 mol C2H6 यानि कि ethane में कारबन के mol 6 mol हो जाएंगे ठीक है अब हमें ग्याद करना है hydrogen के mol की संख्या देखिए hydrogen के mol की संख्या ग्याद करने के लिए सबसे पहले हम लिखते हैं कि 1 mol ethane यानि कि C2H6 में hydrogen के mol कितने हैं तो एक mol C2H6 में hydrogen के mol है 6 mol है न इतने ही तो है तो यहाँ पर लिख लिए 6 mol तो इसका क्या मतलब है अगर हमें 3 mol C2H6 या फिर एथेन के लिए hydrogen के mol की संख्या ग्याद करनी है तो वे कितने हो जाएंगे वे हो जाएंगे 6 गुणा 3,18 mol ठीक है तो इसका मतलब 3 mol ethane में hydrogen के mol की संख्या 18 mol होगी ठीक है अब इसका जो last question था एथेन के अणूओं की संख्या किस में एथेन के 3 mol में हमें याद करनी है एक mol C2H6 में या फिर एथेन में अणूओं की संख्या कितनी हो जाएगी एक mol की जब ही भी हम बात करते हैं तो वे कितने नंबर के बराबर होता है वे होता है 6.022 into 10 to the power 23 संख्या के है ना तो यहाँ पर संख्या लिख लिजिए या अणू लिख लिजिए कुछ भी लिख लिजिए ठीक है तो इतने अणू हो जाएंगे एक mol एथेन में हमें कितनी के लिए गयाद करना है हमें गयाद करना है 3 mol के लिए तो 3 mol एथेन यानि कि C2H6 में अणू की संख्या कितनी हो जाएगी तो इस एवोगेद्रो नंबर को कितने से गुणा कर देना है तीन से गुणा कर देना है ठीक है तो हमें प्राप्त हो जाएगा 3 mol एथेन में अणू की संख्या तो इसका आंसर कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 1.81 into 10 to the power 24 अणू ठीक है तो इतनी संख्या में जो है अणू होंगे एथेन के 3 मोलों में ठीक है यह वाला point clear हुआ आपको कि 10 to the power 24 क्यों आ गया यहां तो 10 to the power 23 ही था तो देखिए इसको कैसे solve किया है यह जब आप इसको गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा आपके पास 18.066 into 10 to the power 23 अणू हमें लिखना है इसे वैग्यानिक संकितन के अधर पर और उसमें क्या होता है हम बना देते हैं इसको n और n के लिए हमें क्या करना होता है एक अंक पहले रखना होता है point से पहले ठीक है तो हम इसको लिख देते हैं 1.8 अब यह यहाँ पर 0 था यह 5 से बड़ा नंबर है तो हमने यहाँ पर एक add कर दिया तो यह 1.81 हो गया into हमने point किधर की side shift बाइं तरफ shift किया है ठीक है तो यहाँ पर क्या जुर जाएगा एक जुर जाएगा और यह कितना आ जाएगा 24 ठीक है तो यह बन गया 1.81 into 10 to the power 24 अनू तो यह question भी हमारा solve हो गया अब करते हैं अगला question अगले question में एक अभिक्रिया दी गई है hydrogen chloride या फिर hydrochloric अमल ने ख्रिया की है magneze dioxide के साथ में और उत्पाद के रूप में निर्मित कर दिया है magneze chloride, chlorine gas और जल इस अभिक्रिया के अनुसार 5 ग्राम magneze dioxide के साथ कितने ग्राम HCl यानि की hydrogen chloride की अभिक्रिया हुई है यह हमें इस question में इसकी गणा करनी है तो यह तो हमने note कर ली समीकरण जो की हमको दी गई थी ठीक है अब देखिए सबसे पहले हम लोगों को यह चेक करना है कि हमें पदार्थ कौन कौन से किन-किन की जरूरत है इस question के according तो हमें magneze dioxide का भार या द्रवेमान 5.0 ग्राम दिया गया है और हमें चेक करना है कि इसने कितने ग्राम HCl के साथ में अभिक्रिया की है ठीक है तो इसका मतलब है हमें यह HCl और यह magneze dioxide इसकी जरूरत है तो हम इन दोनों का ही आणविक द्रवेमान सबस देखिए यहां पर इसके आगे से चार लगा हुआ है इसका मतलब चार का गुणा है हाइड्रोजन के साथ में भी और क्लोरीन के साथ में भी इसका ग्या मतलब है कि जो यह हाइड्रोजन है इसके परमानों की संख्या भी चार है और क्लोरीन के परमानों की संख्या भी चार तो चार को हम common ले लेते हैं और hydrogen का परमानु द्रवेमान लिखते हैं एक ग्राम या फिर अगर ग्राम आणविक द्रवेमान की रूप में अगर हमें ग्याद करना है तो हम इन दोनों के ही जो परमानु है इन दोनों तत्वों की जो परमानु द्रवेमान है उन्हीं ग्राम में लिख लेते हैं ठीक है तो एक ग्राम प्लस क्लोरीन का औसत परमानु द्रवेमान कितना होता है 35.5 ग्राम ठीक है तो इसको सॉल्फ करेंगे तो इसका आणविक द्रवेमान आपको ग्याद हो जाएगा 146 ग्रैम ठीक हो गया अब मेगनीज डाइ प्लस ऑकसीजन का ग्राम परमानु द्रवेमान कितना हो जाएगा दो परमानु है दो गुणा 16 ग्राम ठीक है और इसको जब हम लोग सॉल्फ करेंगे तो यह आ जाएगा 87 ग्राम ठीक है तो हम लोगों ने इस वाले अनु के लिए और इस वाले अनु दोनों के ही आणविक द्रवेमान ग्याद कर लिए अब हमारे लिए easy हो गया इस question को solve करना है ना तो हम इनके आनुविक द्रवेमानों को देखते हुए यह लिख सकते हैं कि 87 ग्राम या 87 ग्राम मेगनीज डायोकसाइड MNO2 से अभिक्रिया करने वाला जो hydrogen chloride है HCl है वह कितना है वह है 146 ग्राम त डायोकसाइड से अभिक्रिया करने वाले hydrogen chloride की मात्रा की गरना कर सकते हैं है ना कैसे करेंगे 146 अपॉन 87 इन्टू 5 और यह किसमें आ जाएगा ग्राम में जब आप इसको solve करेंगे तो आपका आंसर आजाएगा 8.39 ग्राम ठीक है तो आपके question का आंसर यही है कि 5 ग्राम 9 ग्राम HCl यह hydrogen chloride की अभिक्रिया होगी यह question भी solve हो गया अब अगला प्रश्न देखते हैं अगला प्रश्न है 96 या 96 यूनिट ओजोन में कितने oxygen परमानों उपस्थित होते हैं तो 96 इकाई ओजोन यानि की O3 में oxygen परमानों हो जाएंगे 96 यूनिट अपॉन oxygen की एक परमानों का द्रवेमान कितना होता है 16 एकाई ठीक है अब इसको इसमें भाग दे दीजिए तो 16, 6, 96 होता है, तो यहाँ पर कितना आजाएगा, 6 परमानू, ठीक है, तो 96 यूनिट या 96 यूनिट ओजोन में, ओजोन का अनू सूत्र क्या होता है, O3, ठीक है, इसमें ऑक्सिजन परमानू की संख्या होती है, 6 परमानू, ठीक है, नेक्स्ट कुशन देखते हैं, अगला प्रशने हैं, किसी अनू का उदाहरन दीजिए, जिसमें आनूविक सूत्र का अनूपात, मुलानूपाती सूत्र का 6 गुना होता है, तो ऐसी यूगी का उदाहरन है, ग्लुकोज, ग्लुकोज का आनूविक सूत्र क्या होता है, ग्लुकोज का आनूविक सूत्र होता है, C6 XH12O6, ठीके, तो ये तो क्या है, ये है आर्णविक सूत्र, किसका, ग्लुकोज का, ठीके, और इसका मुलानुपाती सूत्र क्या होता है, इसका मुलानुपाती सूत्र हो जाता है, CH2O, ठीके, क्योंकि यहां पर 6 क्या है, 6 है common, ठीके, तो इसका जो मुलानुपाती सूत्र हो 2s are 12 होता है, तो यहाँ पर आगया 2, यहाँ पर भी 1 आना था, 1 लिखने की जरुरत है नहीं, ठीक है, यह CH2O होता है, ग्लुकोस का मुलानुपाती सूत्र, अब आप इनकी तुलना कीजिए, और देखिए, जो यह आणविक सूत्र है, यह इसके मुलानुपाती सूत्र से 6 ग होना होता है, तो इसका आंसर है ग्लुकोस, ठीक है, तो हमने बहुत सारे कुशिन्स सॉल्फ कर लिए, अपने 1st चैप्टर से रिलेटेट, यह सारे ही कुशिन्स बहुत जादा इंपोर्टेंट है, तो इनकी प्रैक्टिस आपने करनी है, और ऐसी ही कुछ और कुशिन्स, जो आपको आपकी बुक्स में कहीं पर भी मिलते हैं, उनकी भी खूब सारी प्रैक्टिस करनी है, और साथी साथ रिविजन्स करते रहना है.